क्या luffy के क्रू की नेक्स्ट मेंबर फाइनली बोनी होने वाली है? क्योंकि वन पीस के लेटेस्ट चैप्टर के अंदर भाई बोनी को एक टाइप से काफ़ी तगड़ा वाला पावर अप मिल चुका है। और दूसरी साइड में बोनी को पता चल गया कि भाई जिस सन गॉड निका की बात kuma करता था, वो तो भाई अपना luffy है। और अब उसको इस वाली सच्चाई का पता चल गया तो भाई उसके अंदर फिर से होप जाग उठेगा। और फाइनली अभी वो अपनी पावर्स को उसकी फुल पोटेंशियल पे यूज़ कर पाएगी। चैप्टर के स्टार्टिंग में सैटर्न ने सारे के सारे फैसाफिस्टास को ऑर्डर दे दिया था कि भाई वो लोग kuma और बोनी को ज़िंदा ना छोड़े। यहाँ पर भाई kuma और बोनी का दी एंड होने वाला था, तभी जाकर वेगापंक को एक बात याद आती है। जब वेगापंक को पता चला था कि बोनी जो है वो अभी एक पायरेट बन चुकी है और वो आगे चल के ये नहीं चाहता था कि भाई बोनी जो है वो अपने खुद के डैड के क्लोन के हाथों से कभी मरे, इसलिए उसने kuma जैसे दिखने वाले सारे के सारे फैसाफिस्टास के ऑर्डर अथॉरिटीज के अंदर चेंजेस करके रखे थे, जिसके अंदर फैसाफिस्टास को कंट्रोल करने की सबसे ऊपर की अथॉरिटी उसने बोनी को दे के रखी थी। और अभी ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा टाइम था जब एटलस एजेस बोनी को बता देती है। उसके बाद में बोनी सारे के सारे फैसाफिस्टास को ऑर्डर दे देती है कि हम लोग के ऊपर शूट मत करो और हम लोग को इस वाले आइलैंड से ज़िंदा बाहर निकलने में मदद करो। और तभी सारे के सारे फैसाफिस्टस अपने फायरिंग को रोक लेते और सारे के सारे एकदम से नेवी के ऊपर फायर करने लग जाते हैं। भाई इन लोग ने एकदम से एगेड के ऊपर इतनी ज़्यादा तबाही शुरू कर दी थी कि सारे के सारे नेवी वाले पागल हो गए थे। उनको पता ही नहीं चल रहा था कि भाई एकदम से सारे के सारे फैसाफिस्टस को क्या हो गया और ये लोग हमारे ऊपर फायर क्यों कर रहे हैं। यहाँ पर वेगापंक को ये बात पता थी कि अगर ये वाला सीक्रेट वर्ल्ड गवर्नमेंट को पता चल गया तो भाई सैटर्न उसको ज़िंदा नहीं छोड़ेगा। लेकिन जो kuma ने बोनी को प्रोटेक्ट करने के लिए इतने सारे सेक्रीफाइसेस करे थे, उनको वेस्ट नहीं जाने देना चाहता था। वो नहीं चाहता था कि बोनी कभी अपने खुद के डैड के क्लोन के हाथों से मरे, इसलिए उसने ये चीज़ करके रखी थी। और जब ये बात सैटर्न को पता चली तो भाई सैटर्न ने एकदम से ब्रूटली भाई वेगापंक को स्टैब कर दिया। यहाँ पर वेगापंक को देख के तो ऐसा ही लग रहा है कि भाई यहाँ से उसके ज़िंदा बचने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा कम हो चुके हैं। और वेगापंक को ब्रूटली स्टैब करते ही सैटर्न किजारू को ऑर्डर दे देता है कि भाई जो काम फैसाफिस्टास पूरा नहीं कर पाए, वो काम अभी तू पूरा करेगा। तभी किजारू kuma, बोनी और एटलस के ऊपर अपने लेजर से फायर करने लग जाता है और इस वाले अटैक से एटलस और kuma काफ़ी ज़्यादा घायल हो जाता है। तभी एकदम से उनके सामने किजारू आता है। वहाँ पर किजारू अपनी लाइटिंग शॉट बना के बोनी और kuma को बोलता है कि मैं तुम लोग को एक ही अटैक के अंदर फिनिश कर दूँगा। और जब किजारू बोनी और kuma को मारने वाला था कि तभी एकदम से उसको पीछे से आवाज़ आती है जो कि रहता है अपना luffy. मुझे तो लग रहा था कि भाई luffy के इतना खाना खाने के बाद में वो एकदम से सो तो नहीं गया, वो बंदा भाई कितने चैप्टर से गायब ही था। तो चलो यहाँ पर luffy फाइनली अपने गेयर फाइव के अंदर वापस आ चुका है और गेयर फाइव के अंदर आते भाई उसने किजारू को इतना गंदा वाला पंच दिया है कि भाई किजारू सीधा ज़मीन के अंदर धस गया है। और luffy की अपने गेयर फाइव के अंदर वापस आती वो फिर से एकदम से खुश हो चुका था, इधर उधर भाई लोटपोट कर ही रहा था। और जो लोग भाई आसमान से गिर रहे थे उनको चोट ना लगे, इसलिए उसने सारे के सारे ग्राउंड को एकदम से रबर में कन्वर्ट कर दिया था। और यही टाइम था जब बोनी ने पहली बार luffy को सन गॉड निका के फॉर्म के अंदर देखा था। वही सन गॉड निका जिसकी स्टोरीज kuma उसको सुनाया करता था। और यहाँ पर luffy के गेयर फाइव के अंदर जाती जो एंशियंट रोबोट हमने पहली बार एगेड के ऊपर देखा था, उसकी आँखों के अंदर एकदम से हमको फिर से चमक देखने को मिल रही थी। अभी तो ये कंफर्म हो ही चुका है कि ये जो एंशियंट रोबोट है वो उसके पावर सोर्स का काम भाई luffy की हार्ट बीट कर रही है। मैं तो यार इस वाले एंशिएंट रोबोट को एक्शन के अंदर देखना चाहता हूँ, लेकिन पता नहीं भाई कितना टाइम लगेगा इसको चार्ज होने में। सैटन से ब्रूटली घायल होने के बाद में वेगापंक वहाँ पर बस ज़मीन के ऊपर पड़ा ही था, जहाँ पर वेगापंक के पास में जाके बोनी बोलती है कि अगर हमको ज़िंदा रहना है तो हमको यहाँ से जल्दी से जल्दी निकलना पड़ेगा। जहाँ पर वेगापंक बोनी को समझाता है कि जिस सन गॉड निका की तुझे तलाश थी वो अपना luffy है। वहाँ पर वो बोनी को बोलता है कि पहले मुझे भी यकीन नहीं हुआ था जब तक मैंने luffy के गियर फाइव को अपने आँखों से नहीं देखा था। वेगापंक आगे बोलता है कि बस्टर कॉल सन गॉड निका का क्या ही कर लेगा, जिसका इंतज़ार भाई वन पीस के वर्ल्ड के अंदर के लोग हज़ारों सालों से कर रहे थे। और तभी हम नेक्स्ट पैनल के ऊपर एक बहुत ही ज़्यादा बड़ी वाली जायंट शिप देखते हैं, जो कि एगेड के नॉर्दर्न कोस्ट के साइड बढ़ रही थी। और ये लोग कोई और नहीं थे, अपने जायंट्स पायरेट्स के कप्तान ड्रॉरी और बॉगी थे, जिनको देख के भाई मरीन्स की एकदम से फटके चार हो जाती है। वहाँ पर सारे के सारे मरीन्स बोलते हैं कि ये लोग तो भाई सौ साल पहले ही मर चुके थे ना, लेकिन ये लोग अभी यहाँ पर क्या कर रहे हैं? इन लोग ने भाई एगेड के नॉर्दर्न कोस्ट को पूरा का पूरा खाली कर दिया था और उनके रास्ते में जितनी सारी शिप आ रही थी उनको वो कुचलते हुए जा रहे थे। मरीन्स को इतना रोते हुए देख के वो लोग बोल देते कि यहाँ पर हम स्ट्रॉ को लेने के लिए आए हैं या हम उसको बोले सन गॉड नीका। अब यहाँ पर एक बात थोड़ी सी कंफ्यूज करा दी कि भाई इन लोग को कैसे पता चला कि भाई luffy सन गॉड है। यहाँ पर एक बात हो सकती है कि ये लोग ठहरे जायंट्स और जायंट्स बहुत ज़्यादा टाइम से सन गॉड निका को वर्शिप करते हुए आते हैं। और यहाँ पर दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि भाई इन लोग को shanks ने भाई luffy की आइडेंटिटी के बारे में बताया। अब यहाँ पर ये चीज़ तो नहीं पता है कि ये लोग भाई luffy को एगेड से बचा के Elbaf के ऊपर लेके जाना चाहते हैं या इन लोग का मोटिव कुछ और ही है। यहाँ पर अभी ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई shanks का ईविल होने की तरी सच साबित हो जाए और जो ड्रोरी और बॉगी जो है वो luffy को shanks के पास में लेके जाने के लिए आए हैं। जैसे जैसे वन पीस का एंड पास में आ रहा है वैसे वैसे वन पीस के अंदर भाई स्टोरी और भी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होते हुए जा रही है। क्योंकि लास्ट टाइम हमने ब्लैक बेड की शिप एगेड के बाहर देखी थी, जो कि अभी एगेड के ऊपर आया ही नहीं है। ऐसा लग रहा है कि वो सीधा Elbaf के साइड में चला गया हो। तो यहाँ पर अभी बहुत सारी चीज़ें रिवील होना बाकी है, जो कि हमको नेक्स्ट चैप्टर के अंदर ही पता चलेगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली नेक्स्ट वीक ब्रेक है। अब तो ये हमको नेक्स्ट चैप्टर के अंदर ही पता चलेगा कि क्या भाई बोनी अपनी पावर्स को अभी फिर से यूज़ कर पाएगी। और ये जो अभी दो जायंट्स luffy को लेने के लिए आए हैं भाई इनका रियल मोटिव क्या है। तो होपफुली गाइज़ आपको आज की ये वीडियो पसंद आ गई होंगी। तो चलो गाइज़ आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वाला वीडियो पसंद आ गया होगा तो इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट किसी वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।